नमस्ते बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम आपके लिए ए ई साउंड वर्ड को लेके आए हैं। जब भी आपको किसी वर्ड में ए और ई एक साथ में मिलते हैं, ए और ई एक साथ में मिलते हैं, तो आप इसका उच्चारण किस तरह से करते हैं, ये आज के इस वीडियो क्लास में हम आपको बताएंगे। ये क्या है, ये दीर्घ ई की मात्रा का साउंड आप लाते हैं, मतलब दीर्घ ई का उच्चारण करते हैं। जैसे पी EA के, क्या है ये, पीक है, पीक, पीक। आप धैर्य से इस क्लास में बने रहेंगे। हम पहले हर एक वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण आपको लिख के बताएंगे, फिर इसका मतलब आपको लिख के बताएंगे। तो आप इस क्लास में बने रहेंगे, बीच में छोड़ के चले जाएंगे तो आप सही से सीख नहीं पाएंगे। और इस क्लास के अंत में हम आपसे एक सवाल करेंगे, आप उस सवाल का जवाब कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर देंगे। हम भी तो देखें कि आप इसको किस हद तक सीख पाए हैं, किस हद तक समझ पाए हैं। ये क्या है, एम ई टी, इसको आप क्या पढ़ेंगे, ये मीट है, मीट। ये क्या है, एस ई ए एल, इसको आप क्या पढ़ेंगे, सील पढ़ेंगे, सील। नेक्स्ट ये क्या है, एम ई ए एल, आप इसको क्या पढ़ेंगे, मील पढ़ेंगे, मील। और ये क्या है, एल EA पी, ये क्या है, ये लीप है, लीप। नेक्स्ट क्या है देखिए, EA एस टी। अब इसमें क्या करेंगे, यहां तो मात्रा का उपयोग कर दिए, मगर यहां पे आप क्या करेंगे, इस वर्ण का इस्तेमाल हो जाएगा, और इस वर्ण का इस्तेमाल कर देंगे तो फिर ये कैसे हो जाएगा, देखिए ऐसे ई दंत स और फिर ट, इसको क्या बोलते हैं, ईस्ट। ये क्या है देखिए, ये लीप है, लीप। ये फिर से क्या है देखिए, इजी, यहाँ पे फिर से वर्ण आ रहा है, दीर्घ ई का ये वर्ण है। उसके बाद क्या है, जी, इसको क्या बोलेंगे, इजी। ये क्या है देखिए, मीन, मीन। और ये क्या है, डील, इसको डील बोलेंगे। अब इतना सा का पहले अर्थ, हिंदी अर्थ, हिंदी मतलब इसका लिख लेते हैं। पीक का मतलब होता है ना चोटी, क्या होता है, चोटी। और मीट का मतलब क्या होता है, मांस, मांस। और सील, सील का मतलब क्या होता है, मुहर लगाना, मतलब मुहर, या फिर सील का मतलब होता है बंद करना। मील, मील का मतलब क्या होगा, भोजन। वीडियो क्लास अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर करेंगे, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करेंगे। ये क्या है, लीप। लीप का मतलब क्या होता है, उछाल। लीप का मतलब उछाल। यहाँ पे डबल लीप हो गया है तो चलिए ईस्ट, ईस्ट का मतलब क्या होता है, पूरब या पूर्व बोलते हैं इसको, पूरब या फिर पूर्व।
ये तो हो गया है। ये इजी, इजी का मतलब क्या होता है? आसान, आसान। और मीन का मतलब क्या होता है? मतलब, मतलब। या फिर आप इसका मत, अर्थ, अर्थ भी लिख बोल सकते हैं। डील, डील का मतलब क्या होगा? सौदा, सौदा, ठीक है। नेक्स्ट अब क्या है देखिए, ये क्या है देखिए, रीड, इसको क्या बोलेंगे? रीड। ये क्या है? स्पीक, इसको बच्चे स्पीक बोलते हैं, इसमें ई कहाँ है? देखिए स्पीक है, स्पीक। ये क्या है? टीम। ये क्या है? बीट, बा से बी, अ, ई, ए से दीर्घ ई और फिर टी से टा, बीट। ये क्या है? हीट। अब इसका हिंदी मतलब क्या हो जाएगा? देखिए हीट का मतलब क्या होता है? गर्मी, सॉरी गर्मी। बीट, बीट का मतलब होता है पीटना, पीटना। और टीम, टीम का मतलब क्या होता है? समूह, समूह। स्पीक का मतलब क्या होगा? बोलना, बोलना। और ये रीड, रीड का मतलब क्या होता है? पढ़ना, पढ़ना। तो इस तरह से ये एक छोटा सा वीडियो क्लास था जो यहाँ पे दी एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को वॉच करते हुए यहाँ तक जरूर आए होंगे, इस वीडियो को पूरा जरूर देखे होंगे। वीडियो क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करेंगे और चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करेंगे। अब रही बारी, मैंने आपको कहा था कि मैं आपसे एक प्रश्न पूछूंगा और उसका जवाब आपको कमेंट्स बॉक्स में देना है। तो अब वो प्रश्न क्या है? प्रश्न है, आप बहुत सुंदर हैं। ये सेंटेंस आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना है कि ये किस टेंस का सेंटेंस है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में।